तो 3.5 के बार हमारा नुमेरिकल होता है कौन सा से 0.6 अच्छा ये रही फिगर क्या बूल रहे है कि हां क्या बूल रहे है डिटर्माइन दी करंट इन इच ब्रांच ऑदी नेटवर्क मतलब सब और कुछ आगे पूचा है क्या नहीं पूचा है तो सारी ब्रांच में अभी जैसे बूला था वैसे ही सारी ब्रांच में करंट निकल ला है ठीक है हां ओके चलो सो एपलाई करते हैं हम करंट के किर्चॉफ वाल्टेज लोग कहां अपलाई करेंगे ए कहां से सीधे जाएंगे ए बी यह कौंसा पोइंट है और बैटरी है ना तो दी पे आजएंगे फड़ फर यौर छोड़ चसे ए बी सी पे चले जागे यहां तो हम के बी सी करते हैं यहां पर अगर के आपलाई करे तो क्या हो जाएगा यहां से जारहे हैं आई टू इंटू 4 अब डायक लिख रहा हूँ देखो और नाय इंटू और डायरेक्शन हम जहां जा रहे है वहीं पर है positive फिर B पर कौन पर है अब हम जाएंगे नीचे क्योंकि B to C जाना है तो B to C जाएंगे तो I कितना है वही डायरेक्शन में जहां पर हम जा रहे है तो plus I कितना है I2 plus I3 और Ohm कितना है 2 ओके C पर पहुंच गए अब ऐसे जा रहे है तो वही डायरेक्शन है तो अगे प्लस आएगा current कितना है I1 और resistance कितना है 1 तो 1 को छोड़ा है अब बापस वहां पर battery है minus आ रहा है तो minus 10 and that is equal to 0 हो जाएगा तो minus 10 को मैं उससे directly लिख रहा हूं that is plus 10 minus 10 is equal to 0 होगा तो plus 10 उज़र जाएगा तो plus 10 यह आगे हमारा इसको solve कर दो इसको solve करेंगे तो क्या होगा 4I2 plus 2I2 plus 2I3 plus I1 is equal to 10 therefore I1 कितने है I1 plus 4 plus 2 6 6I2 plus 2I3 is equal to 10 yes तो यह हमारी एक equation हो गए फिट से KVL apply करते है कहां पर वही लाइन में जाएंगे जहां पर opposite भी जा सकते है लेकिन general अभी सर A D से जाते है A D से जाते है A D C A तुम A C D A भी जा सकते हो लेकिन sin minus होगे बहुत कुछ है तो A पर से जाओ के जिस direction में हम जा रहे हैं उसी direction में current है कितना है I1 minus I2 रैकेट में कितना ohm है 4 यहां पहुंच गए अब देखो हम जा रहे हैं उपर current आ रहा है नीचे तो minus हो जाएगा और current कितना है I2 plus I3 minus I1 into resistance कितना है 2 okay चलो C पर पहुंच गए अब जाएंगे हम ऐसे और current भी उसी direction में हम तो positive okay तो current है हमारा I1 और resistance हमारा 1 है ठीक है बात खत्म that is equals to minus 10 आ रहा है तो is equals to करके हम क्या लेकिलेंगे plus 10 done okay अब यहां भी simplification करते हैं so क्या हो जाएगा 4I1 minus 4I2 minus 2I2 minus 2I3 minus 2I3 minus plus 2I1 plus I1 is equals to 10 गलती नहीं हो इना minus 2I2 minus 2I3 minus minus plus 2I1 I1 yes अब देखो I1 कितने है 4 4 plus 4 है plus 2 मतलब 6 plus 7 तो 7I1 अब यह कितने है I2 minus 4 minus 2 मतलब minus 6 minus 6 I2 और यह कितने है minus 2I2 is equal to 10 कितना आया 10 done okay तो आगे बढ़ते हैं इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं हां अब थर्ड लगाते हैं कहां पर से डायरेक्शन कहां है इसी छोड़ो सब से नहीं है यहां से जाता है बी सी से बी सी डी एंड बी सी डी एंड बी पर जाते हैं ओके चलो तो कैसे जाएंगे ऐसे नीचे जा रहे है करन्ट भी नीचे जा रहा है तो I2 plus I3 और करन्ट कितना कितना है 2 C पर आ गए अब नीचे जाएंगे यह नीचे जा रहा है हम भी नीचे जा रहा है तो प्लस करेंगे और 2 multiplied by क्या आ जाएगा I2 plus I3 minus I1 done 2 2 आ गया है नहीं रहा और D पर पहुंच गए अब जा रहा है हम D से कहां पर यहां तो minus 5 तो is equals to 5 रहा है तो इसको solve करेंगे तो क्या आएगा 2 I2 plus 2 I3 plus 2 I3 2 2 I2 plus 2 I3 minus 2 I1 is equals to 5 done so I1 पहले निकालते हैं I1 minus 2 I1 है I2 निकालते हैं 2 4 plus 4 I3 निकालते हैं 2 4 plus 4 I3 is equals to 5 done तो हमें 3 equations मिले यह 3 equations कौम solve कर सकते हैं देखो यहां easily मिल 1 और 2 देखो 1 और 2 में 6 I2 6 I2 2 I3 2 I3 plus plus minus minus कौत हो जाएगा ओके सो दो equation हमारे कट हो जाएगे I1 plus 6 I2 यह हमने 10 में देखा था equation को solve करना okay substitution method elimination method 7 I1 minus 6 I2 minus 2 I3 that is equals to 10 so अब दोनों का sum कर दे यह plus है यह minus है cancelled यह plus है यह minus है cancelled sum किया है तो 7 I plus I कितना हो जाएगा 8 I1 is equals to 10 plus 10 20 therefore I1 is equals to क्या आ गया 20 by 8 that is 10 by 4 that is 5 by 2 ampere यह I1 मिल गया okay अब I1 मिल गया है हमें I2 भी तो दुनना है सो यह हमें I1 मिला अब अब यहां कहीं पर भी value put कर दो यह third है third में value put करते है किसकी I1 की third में value I1 की put कर तो कितना है 5 by 2 तो देखो 2 into 5 by 2 2 2 cut हो जाएगा तो minus 5 आएगा यह minus minus 2 into 5 by 2 2 2 cut तो minus 5 तो minus 5 है उससे जाएगा तो क्या हो जाएगा plus 5 done तो plus 5 होगा तो मैं directly लिख रहा हूं 4 I2 plus 4 I3 5 plus 5 कितना हो जाएगा 10 therefore I2 plus I3 is equal to क्या हो जाएगा 10 by 4 done simple maths ही कर रहा है okay I2 plus I3 10 by 4 आया है अब वो I2 plus I3 के value कहीं और रखके देखते है second equation में हम 2 का second equation में हम 2 का तो क्या होता हां कर सकते हैं कर सकते हैं कोई problem में मतलब अगर ऐसा करेंगे के इसको 2 से multiply करेंगे तो यह जाएगा 14 यह हो जाएगा 12 यह हो जाएगा 4 तो कट नहीं होगा ना नहीं वो 4 और यह 4 कट होगे जाएगा थर्ड़ equation के सकते हैं अब मतलब केसे भी कर सकते हैं हमें तो I1 I2 I3 निकालना है elimination method यूज करो या substitution पहले हमने elimination यूज किया फिर I1 इसमें put किया मतलब substitution method यूज किया यह दूसरा फिर I1 मिल गया है तो उसको भी ध्यान कर रखो और यह वाला 30 अगे बढ़ते हैं तो I2 I3 के value है तो हमारा equation 1 है equation 1 वाला थोड़ा है तो उसमें equation 1 है equation 2 है और equation 3 कहा है यह रहा ओके और यह भी तो एक equation है ना यह भी एक equation है तो this is my equation number 4 और उसमें हमने value पूट की हाँ तो यह चार equation वाला थोड़ा है तो अब हमारे पास I1 है और I2 I3 की summation वाली value है तो I1 की value है तो I2 I3 की summation वाली value है उसमें से हम निकाल सकते है I2 is equal to 10 by 4 minus I3 अब वो सारी value हम first में रख रहे हैं तो I1 की value पता है क्या है 5 I2 प्लस 6 I2 तो प्लस 6 I2 I2 की जगह हम रख देंगे 10 by 4 minus I3 डन प्लस 2 I3 प्लस 2 I3 प्लस 2 I3 that is equal to कितना आ गया 10 तो यह कितना हो जाएगा 5 by 2 6 अंदर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा 6 multiplied by 10 60 by 4 minus 6 I3 प्लस 2 I3 is equal to 10 डन यह सब numbers है उसको उस साइड भेज दो तो यहाँ क्या हो जाएगा 2 I3 minus 6 I3 मतलब कितना हो जाएगा minus 4 I3 is equal to 10 यह 5 by 2 है मतलब कितना है 2.5 5 by 2 मतलब 2.5 तो 10 में से 2.5 जाएगा तो कितना रहेगा 7.5 7.5 60 by 4 है मतलब कितना है 15 15 4 जा 60 यह 15 है यह minus 2.5 यहाँ जाएगा तो यहाँ हो जाएगा 7.5 और 7.5 minus 15 तो वह कितना हो जाएगा minus 7.5 समझ में आया अब यह minus और यह minus क्या हो गया plus तो अंसर क्या आया i3 is equal to i3 is equal to answer आया है हमारा 7.5 divided by 4 और इसको तुम multiplied by 2 कर दोगे तो वह हो जाएगा 15 by 8 ampere Done? Yes आया समझ में आया पक्का? Yes Okay So इसमें भी वह यह answer है आ रहा है answer i1 आगया 1 8 is a 8 plus 7 15 by 8 आगया ना तो दो आशर तो आगये अब यह हमारा formula है यहाँ पर तो इसमें यूज कर लो i2 is equals to 10 by 4 minus i3 की value क्या है? 15 by 8 और से 7.5 यह ही अच्छी है 15 by 8 Okay So that is equals to 8lcm 2 20 minus 15 So हो जाएगा 5 by 8 ampere तो 3 और 3 value मिल गए हमारा यह एक यह दूसरी और तीसरी तो पहले यह रही Done i1, i2, i3 value मिल गई Understood Yes बोल दो वैसे ही जहां जहां i2 है वहां वहां पर i2 की value i3 की value i की value यहां पर देखो i2 plus i3 minus i1 है तो वह Determine मतलब तुम Last में लिखना फिर सब इस ब्रांच ऐसे conclusion table बनाओ Determine the current needs branch तो इसे बोलो के भाई AB फिर उसके बाद बोलो say AB आ गया फिर बोलो BC फिर बोलो AC फिर बताओ क्या AD AD फिर बताओ AC तो आ गया है DC CD और DC Yes और क्या बाकि रहा यह तो आ गया पूरा VD VD पूरी यह battery वाली साइब okay VD with battery okay तो यह पूरी बताओ के यहां क्या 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 आई होगा value to our new only conclusion table हां Easy है Done okay चलो तो last numerical भी देख लेते हैं आई है